Hi guys, welcome back in the next session of reasoning. आज हम करने वाले हैं chapter six which is blood relation और ह्यूमन रिलेशन। Blood relation क्या होता है, इसके कितने टाइप्स है, एग्जाम्पल एंड लास्ट में कुछ क्वेश्चंस देखेंगे। सो, सबसे पहले Blood Relation या ह्यूमन रिलेशन क्या है। ये Blood Relation पे जो क्वेश्चन है ये ज़्यादातर फैमिली मेम्बर के ऊपर बेस्ड होते हैं। जैसे आपको नाम से ही पता चल रहा है Blood Relation, तो ये एक पर्सन या दूसरा पर्सन उस पर्सन से कैसे रिलेटेड है या उस फैमिली मेम्बर से कैसे रिलेटेड है, ये क्वेश्चन में हमसे पूछा जाता है। क्वेश्चंस जो होते हैं ये रिलेशनशिप ट्री टाइप के रहते हैं, जैसे फादर, मदर, ब्रदर, सिस्टर, इन सब के बारे में दिया रहेगा इन अ चेन वे। तो कोई भी दो पर्सन के बीच में कैसा रिलेशन है उसी के ऊपर बेस्ड रहता है। ये जो रिलेशन होते हैं वो काफ़ी सिंपल होते हैं, लेकिन आपको जिस तरीके से लिख के दिया जाएगा उसका डेफिनेशन काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होता है, ठीक है, और आपको उसको पूरा सॉल्व करके आपको आंसर बताना होता है। सो, अगर आप ये क्वेश्चन सॉल्व करना चाहते हो तो आपको बेसिक पता होना चाहिए Blood Relation का, जिसको हम दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। First is maternal relation and second one is paternal relation. तो जो मदर के साइड से रिलेशन होते हैं उनको मैटरनल बोलते हैं एंड जो फादर के साइड से रिलेशन होते हैं उनको पैटर्नल रिलेशंस बोलते हैं। सो, यहाँ पे आपको एक चार्ट दिया हुआ है जिसको आप देख के समझ सकते हो, या आपको बेसिक इतना पता ही है, जैसे बस आपको इंग्लिश में बोलना होता है। हिंदी में हम हर एक रिलेशन के लिए अलग अलग वर्ड यूज़ करते हैं। जैसे अगर आप इंग्लिश में देखोगे तो आप अपने चाचा को भी अंकल बोल रहे हो, मामा को भी अंकल बोल रहे हो, लेकिन हिंदी में हम अलग अलग टर्म यूज़ करते हैं, इसीलिए यहाँ पे आपको थोड़ा सा डिफरेंट देखने के लिए मिलता है। जैसे यहाँ पे लिखा भी हुआ है फादर्स ब्रदर और मदर्स ब्रदर दोनों को हम अंकल बोलते हैं। तो पापा के भाई को हिंदी में चाचा बोलते हैं और मम्मी के भाई को मामा बोलते हैं। उसी तरीके से मम्मी की बहन को मौसी बोलते हैं और पापा की बहन को बुआ बोलते हैं, लेकिन इंग्लिश में दोनों को आंट बोलते हैं। आगे कुछ और एग्जाम्पल दिए रिलेशन के, जैसे सन्स वाइफ, इसको डॉटर इन लॉ बोलेंगे, डॉटर्स हस्बैंड, इनको सन इन लॉ बोलेंगे, हस्बैंड और वाइफ सिस्टर, इसको सिस्टर इन लॉ बोलेंगे, brothers wife sister in law, जैसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं भाभी, ठीक है। देन ब्रदर और सिस्टर्स सन, उसको नेफ्यू बोलते हैं, और ब्रदर और सिस्टर्स डॉटर, इसको नीस बोलते हैं, ठीक है, भांजा और भांजी या भतीजा और भतीजी। सो ये थोड़े से ही टर्म है, ये तो अच्छा है हिंदी में क्वेश्चन नहीं आता, नहीं तो ये और भी कॉम्प्लिकेटेड हो जाते। नेक्स्ट है कुछ सिंबल्स के हिसाब से भी दिया जाता है आपको। तो यहाँ पे एक टेबल आगे मैंने दिया है जिसमें सिंबल लिखे हुए हैं। ह्यूमन को या उनके रिलेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए वो सिंबल यूज़ किया जाता है। तो इसमें ये दो टाइप के होते हैं, एक तो आपको नॉर्मल ऐसे दिया जाता है लिख के एंड दूसरा सिंबल के ऊपर, ठीक है। तो अगर प्लस लिखा होता है, सिंबल अगर प्लस का लगा है तो वो मेल को डिनोट कर रहा है, माइनस है तो फीमेल को डिनोट कर रहा है। अगर आपको ऐसे दो एरो दिखेंगे तो वो हस्बैंड एंड वाइफ के रिलेशन को शो कर रहा है। अगर आपको ऐसे एक सिंगल एरो दिखेगा दोनों साइड से तो वो ब्रदर एंड सिस्टर के रिलेशन को शो कर रहा है।
अगर दोनों साइड माइनस है ऐसे एंड आपको ऐसा एरो दिया है तो मतलब वो सिस्टर एंड सिस्टर के रिलेशन को शो कर रहा है। एंड अगर प्लस एंड प्लस दिखा है तो वो ब्रदर एंड ब्रदर का रिलेशन दिखाता है। जब अगर आपको ऐसे दो एरो हैं तो ये जनरेशन गैप को शो कर रहा है। लेकिन आपके एग्जाम में ये सिंबल वाले क्वेश्चंस नहीं आते तो हम इसके थोड़े से एग्जाम्पल्स बस देखेंगे, इसके ज़्यादा प्रैक्टिस आपको भी नहीं करनी है और मैं यहाँ पे भी नहीं करवाऊंगी, ठीक है। तो हमारा जो फर्स्ट टाइप होता है लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चंस, उसमें आपको दो या दो से ज़्यादा लोगों के बीच का रिलेशन बताया जाता है in a very complex language. वो जिस तरीके से लिखा होगा आप उसमें कंफ्यूज हो जाते हो। आप उसको किसी तरीके से भी सॉल्व कर सकते हो, डायग्राम बना के। आपको डायग्राम नहीं बनाना तो आप सिंपली भी उसको डिकोड करके सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। हमारा पहला एग्जाम्पल है Poonam said to her friend, yesterday I attended the birthday party of the son of the only son in law of my mother's mother. How is Poonam related to the man? Poonam ने अपनी फ्रेंड से कहा कि कल मैंने एक बर्थडे पार्टी अटेंड की थी और वो बर्थडे पार्टी किसकी थी? इनके मदर की मदर के सन इन लॉ की सन की। तो ये जो मैन है, सन है, ये पूनम से किस तरीके से रिलेटेड है हमें ये बताना है। सो, यहाँ से इसको डिकोड करना स्टार्ट करो। मदर्स मदर मतलब खुद पे ऐसे करके किया करो, ठीक है, इससे जल्दी हो जाता है। जैसे आपकी मम्मी की मम्मी क्या हुई? आपकी नानी। आपके नानी का सन इन लॉ कौन होगा? आपके पापा। तो ये हमने यहाँ तक डिकोड कर लिया कि सन इन लॉ क्या है, आपके पापा। तो आपके पापा का बेटा क्या हो गया? आपका भाई। तो पूनम का क्या रिलेशन होगा उससे? पूनम उसकी बहन होगी, ठीक है। So correct answer will be option C, sister. अभी यहाँ पे आप मान लो जैसे ये सन इन लॉ आया, आप इसको पापा नहीं, आपने कुछ और रिलेशन इंटरप्रेट कर लिया। मान लो आपके नानी के दो सन इन लॉ है, फिर भी आप जब अगर करोगे तो उनका बेटा जो होगा वो आपका भाई आएगा, मतलब इस लड़की का भाई होगा, ठीक है, तो वो उसकी सिस्टर ही हुई। सो करेक्ट आंसर सी ही आएगा। Next example two, A and B are brothers. A और बी जो है वो भाई हैं। C and D are sister. C और डी जो है वो बहनें हैं। A son is D's brother. A का जो बेटा है वो डी का भाई है। How is B related to C? B और सी के बीच में क्या रिलेशन है? तो यहाँ पे की चीज़ जो दी है वो यही दी है कि ए का जो बेटा है वो डी का भाई है और सी और डी दोनों बहनें हैं। इससे ये मतलब निकल रहा है कि सी और डी जो है ये डॉटर है ए और बी की। इसको आप ऐसे समझो, नाम नहीं दिया होता है तब बहुत कंफ्यूजन होती है। ए और बी, ठीक है, आपके पापा और बड़े पापा हैं, वो दोनों भाई हैं, ठीक है। देन आप हो और आपकी कोई कज़न है, वो दोनों बहनें हैं। ए का बेटा मतलब आपके बड़े पापा का जो बेटा है वो डी का भाई है, वो मतलब आपका भाई है, राइट।
तो हमसे पूछा है बी और सी के बीच में क्या रिलेशन है, आपकी कज़न और आपके पापा के बीच में क्या रिलेशन है, तो वो उनके अंकल हुए। Option C is the correct answer. ये वाले और टफ होते हैं जिसमें नाम दिया होता है वो फिर भी हो जाता है, ठीक है। आगे देखेंगे हम इस पे भी कुछ क्वेश्चंस। अगला है सिंबल बेस्ड क्वेश्चन। इसमें दो या दो से ज़्यादा लोगों का रिलेशन दिया होता है इन सिंबल नोटिफिकेशन। कैंडिडेट्स को पहले सिंबल का जो रिलेशन है वो निकालना होता है और उसके बाद जो लैंग्वेज उसमें दी है उसको भी समझना होता है एंड then answer देना होता है। ये टाइप आज तक आपके एग्जाम में नहीं आया है, ठीक है, इसलिए इसके थोड़े से एग्जाम्पल करेंगे इन द एमसीक्यू क्वेश्चन। हम इसके क्वेश्चंस प्रैक्टिस नहीं करने वाले। पहला देख लो, A plus B means that A is the father of B. आपको ये सिंबल दिया है ए प्लस बी, इसका मतलब है ए जो है वो बी का फादर है। Next is A minus B means that A is the wife of B. A minus B आपको दिया है क्वेश्चन में, उसका मतलब है कि ए जो है वाइफ है बी की। A multiply by B means A is the brother of B and A divided by B means that A is the mother of B. A is equals to B means that A is the sister of B. On the basis of information, what does P plus Q minus R means? तो अभी आपको जितना ये दिया था सिंबल, इसमें कहीं पे भी P Q कुछ नहीं दिया, तो अब आपको सिंबल के थ्रू इसको निकालना होगा, ठीक है। P प्लस Q मान लो, तो जहाँ पे प्लस लिखा है वो क्या बोल रहा है कि A जो है वो फादर है B का, तो यहाँ पे P जो है वो फादर है Q का, और Q माइनस आर मतलब Q और R हस्बैंड वाइफ है, ठीक है। तो P और R के बीच में जो रिलेशन है वो है फादर इन लॉ का। Next is example 4, if P plus Q means P is the husband of Q. अगर P प्लस Q लिखा है तो इसका मतलब है P जो है वो हस्बैंड है Q का। P के साथ अगर डिवाइड का साइन लगा है P और Q में तो उसका मतलब है कि P जो है सिस्टर है Q की। अगर P मल्टीप्लाई बाय Q लिखा है तो इसका मतलब है P जो है वो सन है Q का। अब आपको ये सारे एग्जाम्पल्स जो दिए हैं वो देख के बताना है कि अगर हमें रिलेशन बताना है। अभी आपने ये सारे देख लिए, अब आपसे पूछा गया है which of the following expression show A is the daughter of B. हमें बताना है कि इसमें से कौन सा एक्सप्रेशन यूज़ करके हम ये दिखा सकते हैं कि ए जो है वो बी की डॉटर है। ऑप्शंस देख लो, C multiply by B plus A, D multiply by B plus C plus A, B plus C multiply by A या A divided by D multiply by B.
सबसे पहली बात कि यहाँ पे डॉटर के लिए कोई भी सिंबल आपको नहीं दिया है, ठीक है, कि वो उसकी डॉटर है, उसके लिए हमारे पास कोई सिंबल नहीं है। हमारे पास एक सिंबल है किसके लिए, सन के लिए। तो हम सपोज कर ले रहे हैं यहाँ पे कि डी जो है वो सन है बी का, ठीक है। तो हमने बी मल्टीप्लाई बाय डी लिख दिया, ये बताने के लिए कि उन दोनों के बीच में फादर एंड सन का रिलेशन है। तो जब हम ऐसा लिख रहे हैं तो हमें दो ऑप्शन में ऐसा दिख रहा है जो बी के साथ जिसमें मल्टीप्लाई में रिलेशन है, एक तो यहाँ एक यहाँ, प्लस यहाँ पे भी है। हम सी भी ले सकते हैं, हमें कहीं नहीं बोला कि आपको सन के लिए सी या डी लेना है, ठीक है, वो तो हम खुद से एज्यूम कर रहे हैं। लेकिन उसके बाद जो हमारा आता है नेक्स्ट पोर्शन, अगर ये दोनों फादर एंड सन का रिलेशन है, मतलब डी उसका भाई हुआ, ठीक है, और भाई के लिए यहाँ पे या बहन के लिए क्या दिया है symbol, divide, P divided by Q, मतलब कि वो उसकी बहन है। तो यहाँ पे डिवाइड का सिर्फ एक ही जगह सिंबल दिया है, वो है ए डिवाइडेड बाय डी। तो मतलब ए जो है वो डी की बहन हुई, तो वो दोनों भाई बहन है और ये उनके पापा हो गए, तो इससे पता चल गया कि ये उसकी बेटी है। तो ऑप्शन डी जो है यही करेक्ट हो जाएगा। अब हम करते हैं कुछ क्वेश्चन सॉल्व। सबसे पहला क्वेश्चन है, pointing toward a girl Raj said she is the daughter of my mother daughter, then how is girl related to Raj. एक लड़की की तरफ उसने पॉइंट करा और बोला कि ये जो लड़की है वो डॉटर है मेरी मम्मी की डॉटर की। राज और उस लड़की के बीच में क्या रिलेशन है? तो आप राज हो मान लो, ठीक है, आपने एक लड़की की तरफ पॉइंट करा और आपने बोला वो लड़की है बेटी मेरे मम्मी की बेटी की, तो आपकी मम्मी की बेटी क्या हुई? आपकी मम्मी और उनकी बेटी की बेटी। तो आपकी मम्मी की बेटी क्या हुई? आपकी बहन। आपकी बहन की बेटी क्या हो गई? आपकी नीस। ऑप्शन सी जो है ये करेक्ट हो जाएगा। ऐसे जो आते हैं इसको पीछे से ही कोट करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। Daughter of my mother daughter, तो सो मदर की डॉटर मतलब आपकी बहन और आपकी बहन की डॉटर आपकी नीस। ओके, नेक्स्ट है pointing toward a man, another man said he is the son of my father's sister, then what is the relation between them. एक मैन की तरफ पॉइंट करते हुए दूसरे मैन ने बोला कि वो जो है ये मेरे पापा की सिस्टर का बेटा है। तो मान लो जो आप पॉइंट कर रहे हैं वो आप ही हो, ठीक है। आपकी पापा की बहन आपकी क्या हो गई? बुआ, और बुआ का बेटा, तो बुआ का बेटा होता है आपका कज़न, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो गया इसका ऑप्शन सी। नेक्स्ट है question number three, pointing to a photo Nirmal said she is the daughter of only son of my grandfather. So only son of my grandfather, तो सबसे पहले आप इसको देखो, ग्रैंडफादर आपके कौन होते हैं? आपके पापा के पापा या आपकी मम्मी की पापा।
तो इस क्वेश्चन में ऐसा बोला गया है, ओनली सन मतलब आपके पापा जो है वो आपके दादाजी के एक अकेले बेटे हैं और उनकी डॉटर के बारे में यहाँ बात हो रहा है, तो उनकी जो डॉटर होगी वो आपकी सिस्टर होगी। तो निर्मल जो है वो अपनी सिस्टर की तरफ पॉइंट कर रहा है, ठीक है। तो क्या रिलेशन है उसका उस लड़की से, वो उसकी सिस्टर है। Next is question number 4. Introducing a man, woman said he is the son of my mother's brother's father's only son. एक मैन को इंट्रोड्यूस करा रही है एक वुमेन, एंड वाइल इंट्रोड्यूसिंग वो बोलती है कि ये बेटा है मेरे मम्मी के भाई के पापा का ओनली बेटे का, ठीक है। हमें बताना है मैन और वुमेन के बीच में क्या रिलेशन है। तो यहाँ से सॉल्व करना हम इसको स्टार्ट करेंगे। मदर्स ब्रदर क्या होता है? मदर्स ब्रदर होता है अंकल, ठीक है, मामा जिसको हम हिंदी में बोलते हैं। मामा के पापा जो आपकी मम्मी के भी पापा होंगे वो आपके ग्रैंडफादर हुए, ठीक है, नाना जी। उनका एक अकेला बेटा, तो उनका एक अकेला बेटा दोबारा वो आपके मामा हो गए, ठीक है। एंड मामा का बेटा आपका कज़न हो जाएगा, तो मतलब उस वुमेन का ये कज़न हो जाएगा। तो दोनों के बीच में क्या रिलेशन है? Option D is the correct answer, cousin. Next question number 5, Anand is son of Prema, Rajiv is brother of Prema, Neha is daughter of Rashmi, Neha is daughter of Rajiv. How is Anand related to Rashmi? अब यहाँ पे आपको बहुत सारे रिलेशन दिए हैं और नीचे ऑप्शंस हैं कुछ, देख लो उसको। इसको हम सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। इसको एक एक करके आपको डिकोड करना होगा। और सबसे पहले आपको ये देखना है कि हमसे आनंद और रश्मि के बीच का रिलेशन पूछा है, तो आप क्वेश्चन में ही देखो आनंद और रश्मि के बीच में अगर आपको कोई डायरेक्ट कनेक्शन दिख रहा है कि नहीं। नहीं दिख रहा तो हम अभी इसको डिकोड करते हैं। सो प्रेमा जो है ये आनंद इसका सन है और प्रेमा का आप देख रहे हो राजीव भाई है, तो ये दोनों भाई बहन हो गए एंड इस बहन का ये हो गया बेटा। अगला इधर देखो राजीव की जो सिस्टर है वो है नेहा, तो मतलब राजीव, प्रेमा और नेहा ये तीनों सिबलिंग्स हैं। तो ये क्वेश्चन 3 जनरेशन का है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख रहे हैं Neha is the daughter of Rashmi. ये जो नेहा है ये रश्मि की डॉटर है, तो अगर रश्मि नेहा की मम्मी है तो वो राजीव और प्रेमा की भी मम्मी होगी। तो आनंद जो है ये सबसे छोटा है और आनंद और रश्मि के बीच में ग्रैंड सन का रिलेशन है, ठीक है। रश्मि का ग्रैंड सन है आनंद। सो यहाँ पे जो फर्स्ट जनरेशन है वो है रश्मि, सेकंड जनरेशन में उसके 3 चिल्ड्रन है which is Prema, Rajiv and Neha, and third generation में प्रेमा का एक सन है विच इज़ आनंद।
नेक्स्ट है introducing a man, woman said his father in law's father is my father in law, how is the man related to the woman. Again एक मैन को एक वुमेन इंट्रोड्यूस कराती है एंड ये बोलती है कि इसके जो फादर इन लॉ के फादर है वो मेरे फादर इन लॉ है, तो उस मैन और वुमेन के बीच का क्या रिलेशन है। तो सपोज़ करो आप ये वुमेन हो और आप एक मैन की तरफ इंडिकेट कर रहे हो। सबसे पहले यहाँ पे जो आपका रिलेशन क्या है वो है आपके हिसाब से यहाँ पे दिया है आपके फादर इन लॉ है, ठीक है। एंड मैन के उधर से देखा जाए तो उसके फादर इन लॉ है एक, और जो उस मैन के फादर इन लॉ है उसका फादर आपके फादर इन लॉ है। तो यहाँ तीन जनरेशन ऑफ मैन दिया हुआ है, एक है मैन वन, ठीक है, उसके बाद मैन टू है जो उसका फादर इन लॉ है, and third is man three जो इस फादर इन लॉ का भी फादर है। तो ये जो फादर है मैन थ्री वो इस वुमेन का फादर इन लॉ है, ठीक है। अब बैकवर्ड जाना है तो इस वुमेन का ये फादर इन लॉ हुआ, तो मैन थ्री का ये जो मैन टू है ये सन हुआ, राइट। तो वुमेन के लिए ये क्या हुआ, ब्रदर इन लॉ। और मैन वन और टू के बीच में क्या रिलेशन था, फादर इन लॉ का रिलेशन, विच मीन्स ये इसका भी सन हुआ, तो वुमेन का भी ये सन इन लॉ हो जाएगा। Option B will be the right answer. Next is Golu is son of Bhola, Sheetal is daughter of Golu, Chitra is daughter of Dilip and Dilip is brother of Bhola. How is Chitra related to Sheetal? सबसे पहले हमें चित्रा एंड शीतल का देखना है, तो चित्रा का यहाँ पे दिया हुआ है एंड शीतल का यहाँ दिया है। शीतल के लिए बोला है कि वो गोलू की डॉटर है और चित्रा के लिए बोला है कि वो दिलीप की डॉटर है। तो यहाँ जो सबसे सीधा रिलेशन दिया है वो देखो कि दिलीप और भोला जो है वो भाई है, ठीक है। इसको लिख के करना आराम से होगा। तो दिलीप और भोला भाई हैं, उसके बाद भोला का बेटा कौन है, गोलू, और दिलीप की बेटी है चित्रा। उसके बाद हम देखते हैं कि भोला का जो बेटा है गोलू, गोलू की भी एक डॉटर है, कौन है, शीतल। तो अगेन यहाँ पे तीन जनरेशन है। पहला जनरेशन है भोला एंड दिलीप का, जिसके बीच में भाई का रिलेशन है। उसके बाद आता है गोलू एंड चित्रा एंड उसके बाद है शीतल। तो चित्रा का यहाँ पे देखो तो चित्रा क्या है, वो दिलीप की बेटी है, तो चित्रा जो हुई वो शीतल की आंटी हुई।
चित्रा एंड गोलू जो है ये कज़न होंगे और ये सेकेंड जनरेशन हुआ उस फैमिली का, एंड थर्ड जनरेशन में आती है शीतल। ओके, तो the correct answer will be option A. Next is pointing to a man in a photograph, Asha said his mother's only daughter is my mother. How is Asha related to that man? तो यहाँ पे एक मैन दिया है, ठीक है, मैन की तरफ पॉइंट कर रही है और उस मैन की जो मम्मी है उनकी एक ही बेटी है और उनकी जो एक बेटी है वो आशा की मदर है। विच मीन्स यहाँ पे जिस फीमेल की बात की गई है उनके दो चिल्ड्रंस हैं, हम अभी अज्यूम कर सकते हैं, एक तो वो मैन है और दूसरी जो है वो आशा की मम्मी है। तो मतलब ये जो वुमेन की बात हो रही है यहाँ पे वो है आशा की नानी, ठीक है। इससे हमें ये भी पता चल रहा है ये जो मैन है और आशा की मम्मी है ये दोनों सिबलिंग्स हैं। तो ये मैन क्या हो गया, आशा का मामा। तो आशा कैसे रिलेटेड है, आशा उसकी नीस है। ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next is A is mother of B but B is not son of A, then how is B is related to A. A जो है वो बी की मदर है पर बी जो है वो ए का सन नहीं है। तो बी और ए के बीच में क्या रिलेशन है? ये इसकी मदर है, साफ साफ बोला गया है, पर ये इसका बेटा नहीं है तो ये इसकी बेटी हुए, ठीक है। ऑप्शन बी जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये वाला तो काफ़ी सिंपल था। नेक्स्ट देखते हैं, A is the mother of B and C is the son of A, D is the brother of E and E is the daughter of B, who is the grandmother of E. लंबा चेन है, ध्यान से समझना। हमसे पूछा है ई की ग्रैंड मदर कौन है, तो मतलब ई जो है ये सबसे लोएस्ट होगा अगर फैमिली चेन में देखें तो, ठीक है। तो ई जो है वो भाई है डी का, ठीक है, और डी का और कुछ रिलेशन भी नहीं दिया है यहाँ पे। और ई जो है वो बी की डॉटर भी है। सो यहाँ से क्या पता चल रहा है, E is the daughter of B, तो बी क्या है, इनकी मॉम होगी या डैड हो सकते हैं, ठीक है। तो बी इज़ अ पेरेंट और उनके दो चिल्ड्रन हैं, ई एंड डी। ओके, अब बी की मदर भी दिया हुआ है, बी की मदर है ए, ठीक है। तो हमें साफ साफ पता चल रहा है बी की मदर है ए। तो ये जो डायग्राम्स होते हैं ना, ये आप ऐसे ही बना सकते हो थोड़े से सिंबल के थ्रू। यही होता है, आपको कोई डिटेल्ड यहाँ पे ड्राइंग नहीं बनानी होती कि वुमेन बनाओ मैन बनाओ, ठीक है। आपको जैसे समझ आ रहा है आप वैसे लिख सकते हो। नाम अगर दिया है तो नाम के फर्स्ट लेटर से भी कर सकते हो। अभी देखो ये क्वेश्चन कितना जल्दी सॉल्व हो गया। तो यहाँ से साफ साफ पता चल रहा है ई की अगर ग्रैंड मदर कौन है, ए। ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है M is the brother of N, B is the brother of N. M जो है वो एन का ब्रदर है और बी जो है वो भी एन का ब्रदर है। M is the brother of D but N is not the brother of D. M जो है वो बी का भाई है पर एन जो है ये डी का भाई नहीं है। How is N related to D? जब ऐसे क्वेश्चन होते हैं ना कि वो उसका ब्रदर नहीं है या सन नहीं है, तो इस केस में आप फीमेल रिलेशन को ध्यान में रखा करो। अगर वो बोल रहा है कि हाँ वो उसका सन नहीं है बट आपको दिख रहा है साफ साफ कुछ रिलेशन है, तो वो उसकी डॉटर हो सकती है। यहाँ पे हमें साफ साफ बोला है, वर्ड्स में बस उलझाया हुआ है। एम एन का भाई है, ठीक है, और एन का भाई बी है, तो मतलब एम एन बी ये तीनों भाई बहन है। फिर एम का भाई है डी, तो डी भी इनका भाई है, मतलब ये चारों भाई हो गए। अब बोल रहे हैं एन जो है वो डी का भाई नहीं है, तो सेंटेंस को ध्यान से पढ़ो, कहीं पे भी ऐसा नहीं लिखा कि एन किसी का भाई है। हर जगह सेंटेंस में क्या लिखा है, एन का भाई है एम, एन का भाई है बी, लेकिन ऐसा नहीं लिखा कि एन किसी का भाई है। तो इससे साफ साफ पता चल रहा है एन एक फीमेल है यहाँ पे, ठीक है, तो एन और डी के बीच का क्या रिलेशन है, वो उसकी सिस्टर है। Next is A B and C are sister, तीन है ये तीन सिस्टर्स हैं। D is the brother of E and E is the daughter of B. D जो है ये ब्रदर है ई का और ई की डॉटर है B. How is A related to D? A और डी के बीच में क्या रिलेशन है? तो ये तीन बहनें हैं और यहाँ पे क्या दिया है, ई किसकी डॉटर है, बी की, तो इसकी डॉटर हो गई ई, ठीक है। अब ई के बारे में क्या पता है कि डी जो है वो ई का ब्रदर है, तो एक और इसके सिबलिंग आ गया वो है डी। तो बी के दो बच्चे हैं ई और डी। ए से क्या रिलेशन है, ये तीनों इसकी बहनें हैं, ठीक है, तो ये बी की बहन है, तो ये इसके क्या हो गए, नीस। एज ये तीनों बहनें हैं, इसकी बहन के जो बच्चे हैं तो ये उनकी आंट लगेगी, ठीक है, मौसी बोलेंगे हिंदी में, जिसको हम इंग्लिश में आंट बोलते हैं। So option D will be the right answer. आपको यहाँ पे देखो ये इसके नीस भी हो सकते थे, ठीक है, लेकिन आपसे क्या पूछा है, ए डी से कैसे रिलेटेड है, ये नहीं पूछा कि डी ए से कैसे रिलेटेड है। अगर यहाँ पे डी दिया होता और यहाँ पे ए दिया होता तब आप नीस पे टिक करते। तो ये भी आपको थोड़ा ध्यान से पढ़ना है, इसमें बस सेंटेंस आपको ध्यान से पढ़ना है। Next is if X is the brother of sons of Y's son, then how is X related to Y? X जो है वो ब्रदर है वाई के सन के सन का।
तो क्या रिलेशन है? बेटे के बेटे का भाई, ठीक है, अपने पे लिया करो और क्लियर होता है, ठीक है। आपके बेटे के बेटे का भाई, सो आपका बेटा क्या हो गया? सन, और आपके बेटे का बेटा क्या हो गया? आपका ग्रैंडसन, उसका भाई भी हो गया तो वो भी आपका ग्रैंडसन ही होगा। तो option C is the right answer. Next is B is the husband of P, Q is the only grandson of E, who is wife of D and mother in law of P. How is B related to D? तो बी और पी हस्बैंड एंड वाइफ हैं, ठीक है, और क्यू जो है वो ओनली ग्रैंडसन ऑफ ई है, और जो ई है उसकी वाइफ है डी, और ये जो डी है वो मदर इन लॉ है पी की। हमसे पूछा है जो बी है और डी है, ठीक है, ये बी और डी इनके बीच का क्या रिलेशन है। अभी यहाँ पे देखो मैं आपको लिख के ठीक से बता रही हूँ, ठीक है। बी जो है, बी और पी हस्बैंड वाइफ है, ठीक है, और ये स्टेटमेंट पढ़ के समझ आ रहा है इनका जो बेटा है वो है क्यू। अब यहाँ पे एक ई है, तो ये जो ई है इसका ये एक ओनली ग्रैंडसन है क्यू। नेक्स्ट हमें स्टेटमेंट दिया है ई की शादी हो रखी है डी से, और डी जो है ये मदर इन लॉ है पी की, ठीक है, तो डी हो गई पी की मदर इन लॉ, तो डी और बी के बीच में क्या रिलेशन है? ये उसका बेटा है, ठीक है, पी उसकी बहू है तो ये इसका बेटा हुआ ना, तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी। और ये है last question, F is brother of A, C is daughter of A, K is the sister of F, G is the brother of C, who is the uncle of G. तो ए है, ठीक है, ए की डॉटर है सी और ए का भाई है एफ, एफ की सिस्टर है एक और विच इज़ के, ठीक है, K is the sister of F यहाँ पे हमें बताया है। अब हमसे बोला है G is the brother of C, तो ये सी है, इसका भाई जो है वो है जी। अब पूछा है जी के अंकल कौन है, तो इनकी मदर कौन है, सबसे पहले ये देखना होगा ना अंकल पहचानने के लिए। तो जी की मदर कौन है, जी और सी भाई बहन है, ठीक है, जी और सी जो है वो भाई बहन है और इनकी मॉम है ए, ठीक है, इन दोनों की मॉम है ए। ए का भाई कौन है, ए का भाई है एफ, साफ साफ लिखा हुआ है, ठीक है, तो बाकी रिलेशन छोड़ ही दो, K is the sister of F, इसका हमें कोई काम ही नहीं है, तो हमें यहीं से पता चल गया ए का भाई एफ है, तो अंकल कौन होगा जी का, F. Option C is the right answer.
अब एक और टाइप के क्वेश्चन होते हैं, इसको टॉलेस्ट यंगेस्ट रिलेशन बोलते हैं। ये एक तरीके से ह्यूमन रिलेशन के अंदर ही आता है, ठीक है। तो इसके भी हम कुछ क्वेश्चन सब सॉल्व करेंगे। तो टॉलेस्ट यंगेस्ट रिलेशनशिप है, ये डिटरमाइन करता है कि उस पर्सन की पोजीशन क्या है या उस चीज़ की पोजीशन क्या है किसी के कंपैरिजन में, ठीक है। इसको सॉल्व करने के लिए आपको ऐसे देखना होता है कौन किससे बड़ा है, ऐसे सिंबल के थ्रू आप सॉल्व करते हो। एज अ कैंडिडेट आपको इसमें ये डिटरमाइन करना होता है कि उस पर्सन की पोजीशन क्या है या उस ऑब्जेक्ट की पोजीशन क्या है इस पूरे ग्रुप में। इसमें आपको ऐसे अरेंज करना होगा, या तो असेंडिंग ऑर्डर में या तो डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो आपको इसमें हाइट, वेट, एज इसके हिसाब से दे सकता है, जैसे कि एक्स है वो वाई से बड़ा है पर जेड जो है वो वाई से छोटा है, तो ऐसे करके कुछ क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। इसमें आपको ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जैसे राम की एज श्याम से ज़्यादा है पर श्याम की एज आधी कम है रोहन से, और सोहन की एज श्याम से आधी ज़्यादा है, ऐसे करके कुछ आपको क्वेश्चन दे देता है, ठीक है। कभी आपसे इंक्रीजिंग ऑर्डर में, कभी डिक्रीजिंग ऑर्डर में आपको दिया रहता है। क्वेश्चन इसी पे बेस्ड होते हैं, हाइट, वेट या एज। एग्जाम्पल देख लो, Roshan is taller than Hardik who is shorter than Shubham. Roshan की हाइट बड़ी है हार्दिक से और हार्दिक जो है वो छोटा है शुभम से। Niza is taller than Harry but shorter than Hardik. Niza जो है वो हैरी से तो लंबी है पर हार्दिक से छोटी है। शुभम जो है छोटा है रोशन से। सबसे बड़ा कौन है? इसको कैसे सॉल्व करोगे? यहाँ पे अभी दो स्टेटमेंट दिए हैं, ठीक है। पहला स्टेटमेंट में आपको रोशन, शुभम और हार्दिक के बारे में बताया है। नेक्स्ट स्टेटमेंट में आपको निज़ा, हैरी और हार्दिक के बारे में बताया है, ठीक है। तो दो आप इसको स्टेटमेंट की तरह लिख सकते हो। सो ऐसे लिख सकते हो कि रोशन सबसे बड़ा है, राइट। तो रोशन, उसके बाद कौन है? शुभम, उसके बाद हार्दिक। तो ये हो गया आपका पहला स्टेटमेंट। नेक्स्ट स्टेटमेंट के हिसाब से क्या आ रहा है? हार्दिक सबसे बड़ा है, उसके बाद है निज़ा और उसके बाद है हैरी। इन दोनों को जब आप लिख के देखोगे तब आपको पता चलेगा कि सबसे बड़ी हाइट इसमें रोशन की ही आ रही है, ठीक है। तो ये ग्रुप है पांच लोगों का और इसमें से सबसे बड़ी हाइट किसकी है? रोशन की। तो ऑप्शन ए जो है ये करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा। अगला है Akash is elder than Vijay but younger than Sudha. Akash जो है वो विजय से तो बड़ा है पर सुधा से छोटा है, ठीक है। तो इस स्टेटमेंट के हिसाब से क्या पता चल रहा है कि सुधा सबसे बड़ी है, उसके बाद आकाश बड़ा है और उसके बाद विजय, ठीक है। नेक्स्ट स्टेटमेंट पढ़ो, Deepu is younger than Yash but elder than Akash. तो इसके हिसाब से क्या पता चल रहा है, सबसे बड़ा इधर कौन है? यश, उसके बाद दीपू और उसके बाद आकाश। ये दो स्टेटमेंट जब आप देखोगे, उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेटमेंट में बता दे रहे हैं कि सुधा जो है वो दीपू से छोटी है। तो हमें ये बताना है कि इसमें सबसे एल्डेस्ट पर्सन कौन सा है। तो इसको भी अगेन आपको वैसे ही लिख के करना पड़ेगा सिंबल यूज़ करके। तो सबसे पहले स्टेटमेंट में हमने क्या पढ़ा था कि सुधा सबसे बड़ी है, उसके बाद आकाश है और उसके बाद विजय है। ठीक है, नेक्स्ट स्टेटमेंट में यश, उसके बाद दीपू, उसके बाद आकाश। फिर ये पता चल गया कि दीपू बड़ा है सुधा से। ठीक है, अब जब इन तीनों स्टेटमेंट को देख के हम दोबारा लिखेंगे असेंडिंग ऑर्डर में, तब हमें साफ-साफ पता चल रहा है कि सबसे पहला नाम सुधा का नहीं आएगा, सबसे पहला नाम दीपू का भी नहीं आएगा। ठीक है, क्योंकि दीपू यश से छोटा है तो सबसे पहले नाम किसका आएगा? यश का। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी। ठीक है, सबसे बड़ा है यश, उसके बाद दीपू, उसके बाद सुधा, उसके बाद आकाश और लास्ट में आएगा विजय। तो ये दो एग्जाम्पल, अब दो क्वेश्चन भी कर लेते हैं। ठीक है, Sati is elder than Renu, Geeta is younger than Renu and Priya is elder than Sati. छोटे छोटे से स्टेटमेंट है। सबसे पहला बता दिया है कि सती जो है वो बड़ी है रेनू से, फिर आपको बोला है गीता जो है वो यंगर है रेनू से, फिर बोला है प्रिया जो है वो बड़ी है सती से। ठीक है, सबसे बड़ा कौन है? तीनों को सॉल्व करके देखो, साफ साफ पता चल रहा है। इसमें सबसे बड़ी कौन थी? सती, पर सती तो प्रिया से छोटी है और गीता तो रेनू से भी छोटी है और रेनू सती से छोटी है, तो सबसे बड़ी कौन हो गई? प्रिया हो गई। ठीक है, तो इसमें कैसे रहेगा आपका? सबसे पहले रहेगा प्रिया, तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका प्रिया। ठीक है, सबसे बड़ी प्रिया, उसके बाद सती, उसके बाद रेनू और फिर गीता। ठीक है, चार लोगों के ग्रुप में ये आपका सीक्वेंस है। नेक्स्ट है Nagina is taller than Pushpa but not as tall as Manish. Reena is taller than Namita but not as tall as Pushpa. यहाँ पे भी आपको दो स्टेटमेंट दी है, तो इस स्टेटमेंट के हिसाब से आपको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना होगा। तो यहाँ पे क्या बोला है कि नगीना बड़ी है पुष्पा से, तो नगीना बड़ी है पुष्पा से, लेकिन मनीषा से, मनीषा जितनी बड़ी नहीं है, तो मतलब मनीषा सबसे बड़ी है। ठीक है, तो ये आपका पहला स्टेटमेंट हो गया कि मनीषा यहाँ पे सबसे बड़ी है, उसके बाद है नगीना और उसके बाद है पुष्पा। नेक्स्ट स्टेटमेंट में देखो, नेक्स्ट स्टेटमेंट में आपको बोला है कि पुष्पा सबसे बड़ी है, उसके बाद है रीना और उसके बाद है नमिता। तो इसके हिसाब से अगर हम देखेंगे तो सबसे बड़ी कौन है ग्रुप में?
मनीषा सबसे बड़ी है तो Manisha option A will be the right answer. Sequence कैसे रहेगा? मनीषा, उसके बाद नगीना, उसके बाद पुष्पा, उसके बाद रीना एंड लास्ट में नमिता, ठीक है, क्योंकि रीना जो है वो टॉलर है नमिता से, विच मीन्स इसकी हाइट सबसे छोटी है। तो ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन। रिलेटिवली अगर आप देखोगे तो ह्यूमन रिलेशन में सबसे इजी वाला क्वेश्चन अगर आता है तो यहीं से आता है, टॉलेस्ट यंगेस्ट रिलेशन से, ठीक है। पर स्टेटमेंट के हिसाब से आप ऐसे एक इक्वेशन टाइप का बनाकर सॉल्व कर सकते हो आराम से। पर इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं ह्यूमन Blood Relation से और उसी के हमने एग्जाम्पल आज सबसे ज़्यादा किए हैं, ठीक है। टोटल 15 क्वेश्चन उसी से किए हैं और आपको भी खुद से वही प्रैक्टिस करनी है। So today's quote is, don't wish for it, work for it. I think wishing for something is the first step, लेकिन अगर आप उस विश के लिए काम नहीं करोगे तो वो विश कभी पूरी नहीं होगी, वो आपकी विश की विश रह जाएगी। सो, आपका विश होगा ज़रूर कि आप MNS join करना चाहते हैं तभी आप यहाँ आए हो, पर अगर आप उस विश के लिए काम नहीं करोगे तो वो एक विश ही रह जाएगा। Okay, so don't wish for it now, you have to work for it. So thank you all of you for watching this session. Hopefully you learn something new today.